पिछले कुछ दिनों से हर स्टूडेंट की सराउंडिंग का एनवायरनमेंट इतना क्रिटिकल हो गया है कि उसका स्टडी में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है, क्योंकि कोविड के केसेस ड्रास्टिकली इंक्रीज हो रहे हैं। जो कोविड के केस का ग्राफ है वो हर दिन एक्सपोनेंशियली बढ़ रहा है। तो पढ़ाई करना तो दूर, पढ़ाई के बारे में सोचना भी बहुत टफ लग रहा है। आपके प्रिपरेशन की चैन कहीं ना कहीं ब्रेक होती दिखाई दे रही है। तो मुझे लगा एज अ मेंटर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आपसे दो मिनट आज बात करूँ। तो that's why I am recording this video. First of all keep in mind कि ये चैलेंजिंग टाइम केवल आपके लिए नहीं है। हर वो आपका कॉम्पिटिटर जो आपको एग्जाम हॉल में कॉम्पीट करेगा वो सेम फेज को फेस कर रहा है। हर किसी के लिए सेम फेज है। अगर आप सो के जगते हो और कोई दो घंटे की सिटिंग दे चुका होता है तो सिलेक्शन की रेस में वो आपसे आगे रहेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि सिचुएशंस ऐसी नहीं बनी रहेंगी, सब कुछ फिर से होगा, एग्ज़ाम्स भी फिर से होंगे, ज्वाइनिंग लेटर्स भी फिर से आएंगे और आप सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आप भी दुआ करो भगवान से, मैं भी प्रे करता हूँ कि हम सब फिर से मिलने लगें, सब कुछ पहले से जैसा हो जाए। हिस्ट्री टेल्स अस इस तरह की पेंडेमिक आई है और ह्यूमन ने उस पर ओवरकम किया है, ठीक है। तो ऐसा तो नहीं है कि दुनिया ख़त्म हो जाएगी, सब कुछ एग्ज़ाम्स और स्पेशली एग्ज़ाम की अगर बात करूँ तो पिछले इंटेक में एयरफोर्स की तरफ से एक नोटिफिकेशन, एक जो स्क्रीनशॉट है, सिमिलर स्क्रीनशॉट वायरल हुआ।
तो कुछ सेम चीज़ हुई थी नवंबर वाले इंटेक में, ऐसा ही एक नोटिफिकेशन जो है वो वायरल हुआ था। उसमें जो मॉक और बफर की जो मेन एग्जाम की डेट थी और उसी डेट पे जो है सिक्स नवंबर में पेपर हुआ था। तो we can predict कि जो है क्या पता ये जो है जो दिया हुआ है जुलाई में आपका पेपर होना है तो सही हो जाए। तो अगर आपके पास कुछ नहीं है, अभी तो आपके पास कुछ नहीं है, आप इमेजिन कर रहे हो कि पेपर कब हो सकता है। अब एटलीस्ट आपके पास एक डेस्टिनेशन तो है, आप बना सकते हो, अपना एक रोड मैप बना सकते हो कि मेरे पास जुलाई तक का टाइम है, मेरे पास पूरा मई है, मेरे पास पूरा जून है, मेरे पास आधा जुलाई है। यानी कि आप इन जो है साठ सत्तर पचहत्तर दिनों में अगर आप बेसिक से भी आज स्टार्ट करते हो, अभी तक आपने अगर पढ़ाई नहीं भी करी है बिल्कुल भी, तब भी एयरफोर्स का सिलेबस इतना वास्ट नहीं है कि आपको बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिले। मैं हमेशा कहता हूँ something is better than nothing. अभी आपके पास कोई अल्टीमेटली मतलब क्या था कि आपको ना तो कुछ पता है कि पेपर कब होगा, एयरफोर्स की तरफ से कुछ ऐसा नहीं था। अब एटलीस्ट कुछ तो हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था, जो नोटिफिकेशन वायरल हुआ था सेम डेट पे एग्जाम हुआ था। तो काम क्या करना है आपको कि इन सारी सिचुएशंस को ओवरकम करना है, ठीक है। जो अप, जो फियर वाला फैक्टर है उसको आगे नहीं आने देना है और प्रिपरेशन करते रहना है। और जिन मेरे भाइयों की प्रायोरिटी नेवी के एग्जाम्स हैं उनके लिए अनअकैडमी की तरफ से एक बैच आया है lakshya navy, जो थर्ड मई से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें जो टीम है ये आपको स्पेशली नेवी की प्रिपरेशन कराएगी। इस बैच से आप double A, S S R, M R सारे ही कवर हो जाएंगे। तो इसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, अगर आप इनरोल करना चाहो तो कर सकते हो। और ये जो है एक और बैच है, कंप्लीट बैच है नेवी के लिए, कंप्लीट बैच फॉर नेवी, जिसमें आपकी ये चित्रा मैम, लीजेंडरी मैथ और रामस्वरूप ज्ञानी जी, और ये आप देख सकते हो। अगर आपको जिस भी बैच में ये पाँच मई से स्टार्ट हो रहा है, तो जो बच्चे नेवी के लिए एनरोल करना चाहते हैं these are the price. अगर आप मेरा रेफरल कोड कर, यूज करोगे लक्ष्य वन टू तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
अपनी कंसिस्टेंसी को ब्रेक बिल्कुल भी नहीं होने देना है, क्योंकि हम एक युद्ध के लिए तैयारी कर रहे हैं। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है आपको भी पता है वो एक तरह का जो है आपका युद्ध है, आपका युद्ध अपने आप से है। अगर आप अपनी इच्छाओं पे, अपने जो इमोशंस पे कंट्रोल कर पाते हो और परसेवरेंस के साथ अभी पढ़ाई, देखो आप, आप अभी तक मान लो कि आप डिस्टर्ब थे, आप पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लग रहा था क्योंकि जो है सिचुएशन सही नहीं थी, लेकिन मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ और आज इस वीडियो के बाद भी अगर आप स्टार्ट करोगे, आप 10 मिनट की सेटिंग से स्टार्ट करो, ठीक है। आप जो है 5 मिनट बैठना शुरू करो, आज 10 मिनट बैठ, बैठो, 10 मिनट कल 15 मिनट बैठो, परसों आपको बहुत अच्छी फीलिंग आएंगी, पॉजिटिव वाइब आना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। सबसे पहले तो प्रायोरिटी हेल्थ को दो, अपने हेल्थ का ख्याल रखो, मेडिटेशन करो, फिजिकल एक्सरसाइज करो और अपने आप को आइसोलेट करने की कोशिश करो। सेकंड थिंग ये कि इस तरह से आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, ठीक है। ये सिचुएशंस हैं, ये आपका टेस्ट कर रही हैं और इस जो टेस्ट में जो आपका पेशेंस का टेस्ट किया जा रहा है इसमें आपको फेल नहीं होना है, ठीक है। पढ़ाई करते रहना है क्योंकि सब कुछ होगा, एग्जाम्स भी फिर होंगे, ज्वाइनिंग लेटर्स भी आएंगे और आप बेलगांव चिल्का ट्रेनिंग के लिए भी जाओगे और सब कुछ पहले की तरह अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो आपको पढ़ाई करते रहना है, बस अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी ये जो चेन है इसको ब्रेक नहीं।